नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए class eight social science civic का चैप्टर है ये, चैप्टर सिक्स, जिसका नाम है हाशियाकरण से निपटना। तो आज हम इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं इसके सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट से। इससे पहले मैं बता दूँ कि इसके पहले के चैप्टर जो आपके एग्जाम में इस बार आ रहे हैं, उन सारे चैप्टरों का वीडियो आ चुका है। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो जरूर देखें। सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है कि हाशिए क्या होता है। तो देखिए, आदिवासियों, दलितों, मुसलमान महिलाएँ और हाशिए पर रहने वाले अन्य समूहों का मानना है कि एक लोकतांत्रिक देश के नागरिक होने के नाते उन्हें भी समान अधिकार मिले हुए हैं। देखिए, हाशिया का मतलब होता है कि समाज में कुछ ऐसे भी लोग आपको देखने को मिलेंगे जो किनारे होते हैं, मतलब उनको समाज में ज्यादातर वैल्यू नहीं दिया जाता है। जैसे कौन-कौन से हैं, आदिवासी लोग हैं, दलित लोग हैं, मुसलमानों के बारे में है, महिलाओं के बारे में है। इन लोगों को ना समाज में और वर्गों की तरह ना इज्जत प्राप्त नहीं होता है। लेकिन इन वर्गों के लोगों का मानना है कि हमारा संविधान जो है वो सभी भारतीय नागरिक को समानता का अधिकार देता है, अर्थात भारत में रहने वाले सभी लोग जो हैं वो एक समान हैं। इसमें से को-, कोई जो कई अपनी चिंताओं के निवारण के लिए संविधान से उम्मीद लगाए रहते हैं। मतलब कई ऐसे वर्ग के लोग हैं जो ये मानते हैं कि संविधान के हिसाब से उनके साथ अच्छा ही होगा। इन समूहों को शोषण से बचाने के लिए अधिकारों का कानून के रूप में दिया गया। इन ज-, इन जैसे जो, अ, आदिवासी लोग हैं, दलित लोग हैं, मुसलमान लोग हैं, महिलाएँ लोग हैं, ये जो समाज के किनारों पर हैं, इन सभी को शोषण से बचाने के लिए, समाज के ऊँचे तबके के लोगों से बचाने के लिए, सुरक्षा देने के लिए कई प्रकार के कानून का निर्माण किया गया है। इसके अलावा कई नीतियाँ बनती है इनके लिए। कई नीतियाँ का मतलब है नियम वगैरह बनते हैं ताकि जो हाशिए पे रहने वाले समूह हैं उनका भी विकास समाज में संभव हो सके। जो पिछड़े हैं, जो दलित हैं, जो नीचे तबके के लोग हैं, उनको ऊपर की तरफ उठाया जा सके, उन्हें भी समाज में आगे आने का मौका दिया जा सके। अगला पॉइंट हमारा कहता है मौलिक अधिकारों को लागू करना। तो देखिए, मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स कहते हैं इसे इंग्लिश में, ये हमें संविधान के द्वारा प्राप्त है, भारत के सभी नागरिकों को प्राप्त होता है। हमारे समाज और राजनीति को लोकतांत्रिक बनाने के लिए संविधान में कई सिद्धांत बने हुए हैं, कई प्रकार के सिद्धांतों का निर्माण किया गया है, उन्हें हम मौलिक अधिकारों के लिस्ट में परिभाषित करते हैं। अब ये अधिकार क्या होता है, भारत के हर नागरिक को समान रूप से मिले हुए हैं। भारत में जितने भी लोग रहते हैं उन्हें समान रूप से ये अधिकार प्राप्त है। जहाँ तक हाशिए पर रहने वाले लोगों का सवाल है, उन्होंने दो तरीकों से इन अधिकारों का उपयोग किया है। हाशिए पर रहने वाले कहने का मतलब है वैसे लोग जो समाज में काफी पिछड़े हैं, अत्यंत पिछड़े हैं, जिनकी जनसंख्या कम है, जिनका शोषण होता है, उनके लिए भी कई प्रकार के नियम कानून बनाए गए हैं। पहला तरीका तो यह है कि मौलिक अधिकारों पर जोर देकर उन्होंने सरकार को इस बात के लिए बाध्य किया कि सरकार उन पर हो रहे अन्याय को माने। मतलब ये जो नीचे तबके के लोग हैं उन्होंने मौलिक अधिकार का उपयोग करके सरकार को, न्यायालय को, इन सभी को बताया कि उन पर जो अन्याय हो रहा है, उन पर जो परेशानियां जबरदस्ती लादी जा रही है, उनको जो परेशान किया जा रहा है समाज पे, इस पर ध्यान दिया जाए। ये पहला तरीका था। और दूसरा तरीका फिर क्या कहता है, इन लोगों ने सरकार को मौलिक अधिकारों के अनुसार नियम बनाने के लिए प्रभावित किया है। मतलब ऐसे नियम बनाए जाएं जिनके माध्यम से समाज में हंसिए पे रहने वाले लोगों को भी प्रोत्साहित किया जा सके, अग्रसर किया जा सके, उन्हें आगे बढ़ाने में उनकी मदद किया जा सके। तो ये मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए था। इसके अलावा संविधान के अनुच्छेद 17 में कहा गया है कि अस्पृश्यता या छुआछूत समाप्त हो गया है। ये इंपॉर्टेंट एक नंबर का प्रश्न रहेगा कि संविधान जो हमारा है, भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके अंतर्गत कहा गया है कि अस्पृश्यता मतलब छुआछूत, पहले जो ये लोग ऊंचे लोग और नीचे लोगों में कहा जाता था कि कोई हमें छू लेगा तो हम छुआ जाएंगे, ऐसा बिहार में अक्सर, उत्तर प्रदेश में, झारखंड में देखने को मिलेगा। जो ऊंचे तबके के लोग हैं वो नीचे तबके के लोगों को अपने दरवाजे पे नहीं बैठने देते, उनको अपने उनके हाथ का पानी नहीं पीते, उनके यहाँ खाना नहीं खाते, क्योंकि ये छुआछूत की समस्या थी। लेकिन हमारा जो अनुच्छेद 17 है वो क्या कहता है कि अस्पृश्यता या छुआछूत समाप्त हो चुकी है। लेकिन फिर भी आप सभी को पता है कि आज भी हमारे समाज में छुआछूत की परंपरा चलती रहती है। छुआछूत जैसी समस्याएं आज भी हमारे समाज में है। हम लोगों ने इसे देखा है कि कैसे छुआछूत की समस्या के कारण आज भी समाज के लोगों को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। हम, हमारा संविधान तो कहता है कि 17 अनुच्छेद 17 में कहा गया है कि अस्पृश्यता और छुआछूत समाप्त हो गया। इसका यह मतलब नहीं है कि किसी दलित को शिक्षित होने, मंदिर में जाने या जन सुविधा का इस्तेमाल करने से रोक नहीं सकता है। हमारे समाज में उन्हें मंदिर जाने से नहीं रोका जा सकता, पढ़ाई करने से नहीं रोका जा सकता। लेकिन अब हम सभी जानते हैं कि किसी न किसी रूप में छुआछूत की वकालत करना एक लोकतांत्रिक सरकार बर्दाश्त नहीं करेगी। आज छुआछूत एक दंडनीय अपराध है, फिर भी भारत के कई जगहों पे, कई ग्रामीण इलाकों पे, कई जहां पे लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, शिक्षित नहीं है, वहां पे आज भी छुआछूत जैसी समस्याएं चलती है। ऊंचे और नीचे वर्ग के बीच में एक बड़ी सी खाई वहां पे बनी हुई है। अब हम बात कर लेते हैं हाशियाकरण के खिलाफ कानून। मतलब हाशियाकरण के कारण जो समाज के वर्ग पीछे छूट जाते हैं उनके लिए कौन-कौन से कानून बने हैं, उनके लिए कौन-कौन से नियमावली बनी है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, सरकार अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए कानून बनाती है। सरकार कौन है?
जिस जनप्रतिनिधि को हम चुनते हैं, हम वोट देते हैं, वही तो सरकार है। तो वो किसके लिए काम करती है? तो आम नागरिकों के लिए काम करती है, उसकी सुरक्षा के लिए काम करती है। हमारे देश में शोषित समूह, मतलब ऐसे वर्ग के लोग जिनका शोषण होता है, विशेष कानून और नीतियाँ बनी है इनके लिए। ऐसे समाज के लोग जिनका शोषण होता है उनके लिए अलग से कानून बनाए गए हैं। कई बार किसी कमेटी में संशोधन या किसी सर्वे के आधार पर कानून और नीतियाँ भी बनती है। उसके बाद सरकार इन नीतियों को लागू करने का हर प्रयास करती है ताकि उन दबे पिछड़े लोगों के जीवन में भी प्रोत्साहित हो सके और वो अग्रसर हो सके, समाज में सभी के बराबर आ सके, उन लोगों को बराबर का अवसर प्राप्त हो सके। इसलिए हाशियाकरण के खिलाफ कानून अर्थात आप कह सकते हैं नियमों को बनाया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं सामाजिक न्याय के बारे में। तो दलितों या आदिवासियों की कुल जनसंख्या वाले क्षेत्रों में केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने विशेष योजनाएँ लागू की है, जहाँ पर गरीब तबके के लोग रहते हैं, जहाँ पे आदिवासी लोग रहते हैं, जहाँ पे दलित लोग रहते हैं, जहाँ पे शूद्र लोग रहते हैं, गरीब हैं, उनके लिए राज्य सरकार भी और केंद्र सरकार दोनों ने मिलकर अलग-अलग तरह के बहुत सारी योजनाएँ लागू किया। उदाहरण के लिए दलितों और आदिवासी छात्रों के लिए सस्ते दर पर या मुफ्त हॉस्टल बनाए गए हैं जहाँ पे बच्चे रह के पढ़ाई कर सकते हैं, ताकि वो क्या करें, शिक्षा प्राप्त कर सके। हो सकता है कि शिक्षा की उचित सुविधाएँ उनके घरों के आसपास न हो, इस कारण से इस तरह के हॉस्टल का निर्माण किया जाता है, जहाँ पे समाज के वो लोग जो काफी पिछड़े हुए हैं उनको भी समाज के आगे आकर सभी के साथ बराबर का कंधा से कंधा मिलाकर काम करने का मौका मिले। इसके अलावा समाज में समानता लाने के लिए सरकार कई कानून बनाती रहती है। सरकारी शिक्षण संस्थानों, सरकारी नौकरियों में आरक्षण ऐसा ही एक कानून है। देखिए, पिछड़े तबके के लोगों को आगे लाने के लिए सरकार जो है वो पिछड़े तबके के लोगों को आरक्षण देता है ताकि वो भी अपने आप को समाज में आगे ला सके। यह एक महत्वपूर्ण लेकिन विवादित कानून भी है। कई सारे लोग आरक्षण का समर्थन और कई सारे लोग आरक्षण का विरोध भी करते हैं, इसलिए इसे हम विवादित कानून कहते हैं। हमें यह समझने की जरूरत है कि जिन लोगों को सदियों से शिक्षा और कौशल हासिल करने का मौका नहीं दिया गया हो या उनसे रोका गया हो, उनके उत्थान के लिए कानून जरूरी है। सदियों से कहने का क्या मतलब है? देखिए, आज समाज, जिस समाज में हम रहते हैं, यह समाज में आपको पता है कि पैसे वाले लोगों की बोलबाली है। जिसके पास पैसा है, जो अमीर है, वही सभी प्रकार के सुख सुविधाओं को हासिल कर सकता है। लेकिन जो सदियों से, मतलब आज से सौ साल पहले से जिन तबके के लोगों का विकास नहीं हुआ है, जो पढ़ लिख नहीं पाए हैं, तो उनके लिए आरक्षण एक जरूरी कानून के रूप में देखा जाता है। अगला पॉइंट हमारा कहता है दलितों और आदिवासियों के अधिकारों की रक्षा। जो हाशियाकरण के उदाहरण के रूप में जिन जातियों को, जिन वर्गों को जाना जाता है, उनके अधिकारों की रक्षा, उनके राइट्स की रक्षा के बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए, हसिए पे रहने वाले लोगों को भेदभाव और शोषण से बचाने के लिए कई प्रकार के विशेष कानून बनाए गए हैं, जो कभी-कभी राज्य भी निर्माण करता है और कभी-कभी संघ भी निर्माण करता है। संघ का मतलब होता है केंद्र, अर्थात प्रधानमंत्री के द्वारा भी निर्माण किया जाता है। पहले नियम कानून के बारे में जानते हैं जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के नाम से जाना जाता है। क्या था इसमें? तो देखिए, दलितों और अन्य शोषित समूहों की मांग के बाद सरकार ने इस अधिनियम को उन्नीस सौ नवासी में लागू किया। आपको याद रखना है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति में अत्याचार से खत-, अत्याचार को खत्म करने के लिए 1989 में एक कानून बनाया गया था। यह ध्यान रखना होगा कि दलितों और आदिवासियों को हर दिन बुरे व्यवहार और बेइज्जती का सामना करना पड़ता है। ये तो आपको पता है कि जो गरीब तबके के लोग हैं, जो मजदूर हैं, जो छोटे वर्ग से आते हैं, उनको बड़े वर्ग की तानाशाही का सामना करना पड़ता है। यह व्यवहार सदियों से चला आ रहा है, बहुत पुराने समय से आ रहा है, लेकिन 1970 और 1980 के दशक में इसने हिंसक रूप ले लिया। यह उग्र हो गए। इसी दौरान दक्षिण भारत में कई दलित समूहों ने अपने अधिकारों की वकालत भी शुरू कर दी थी। मतलब जो छोटे तबके के लोग थे, जो अनुसूचित जाति के थे, जो अनुसूचित जनजाति के लोग थे, उन्होंने इसमें अपने अधिकारों की वकालत करना शुरू कर दिया। उन्होंने हर उस काम करने को करने से मना कर दिया जो उस समूह के लोगों को करने के लिए बाध्य किया जाता था। जबरदस्ती जो भी काम उनसे करवाया जाता था, जो भी समूह उनसे जबरदस्ती काम करवाता था, वो मना कर देते थे। पुरानी मान्यताओं के अनुसार मैला ढोना, मैला ढोना का मतलब होता है गंदगी साफ करना, कूड़ा साफ करना, मरे हुए मवेशियों को ठिकाने लगाना आदि, ये सारे जो काम थे वो दलितों के लिए उचित माना जाता था। लेकिन आज के समय में आप देख रहे हैं कि समय बदल चुका है, हर कोई अपने को बदल सकता है, पढ़ाई करके अच्छा ऑफिसर बन सकता है, अपने स्किल्स कौशल से अपने आप को आगे ले जा सकता है। और यह जरूरी नहीं है कि पहले जो दलित पेशा करते थे आज के समय में भी वो वही पेशा करे। उनके इच्छा के अनुसार वो कोई भी पेशा चुनने का अधिकार रखते हैं, वो जो चाहे वो काम कर सकते हैं, इसमें कोई उन्हें नहीं रोक सकता है। कि आदिवासी समूह जो है उनके लिए इस अधिनियम का क्या मतलब है, क्या फायदा है उनको? तो देखिए, आदिवासी कार्यकर्ता जो उनके बीच के लीडर हैं, अपनी परंपरागत जमीन पर अपने अधिकारों की रक्षा करने के लिए इस अधिनियम का इस्तेमाल करते हैं।
इस नियम के माध्यम से जो आदिवासी लोग हैं या पिछड़ी जाति या जनजाति के लोग हैं, वो अपने उस जमीन को बचाते हैं जो उनको परंपरागत, उनको उनके बाप दादा से मिली थी। उनका मांग यही है कि कोई भी आदिवासी जमीन पर कब्जा करता है तो उसे इसकी सजा मिलनी चाहिए। अगर कोई आदिवासी के जमीन को छीन लेता है, कोई गरीब समझ के उसके जमीन को कब्जा कर लेता है, जबरदस्ती मारपीट के ले लेता है, तो उसके खिलाफ सरकार कार्रवाई करेगी। ऐसा कई बार हुआ है कि उद्योगपति, मतलब बड़े-बड़े बिजनेसमैन के दबाव में आकर कई सरकारों ने आदिवासियों को उनके जमीन से बेदखल किया है, उनको उनके घर से निकाल दिया, उनको उनके बस्तियों से खाली कर दिया, गाँव खाली करवा दिया। आज आदिवासी जागरूक हो चुके हैं, समझदार हो चुके हैं और अपनी जमीन पर अपने अधिकारों की मांग कर रहे हैं, वो वापस अपने जमीन को मांग रहे हैं। तो अब हम इसके निष्कर्ष के बारे में बात करते हैं। तो किसी अधिकार या कानून या नीति अर्थात नियम को कागज पर लिख देने से यह मतलब नहीं होता कि वो अधिकार या कानून या नीति वास्तव में लागू हो चुका। कोई भी चीज अगर कागज पे लिखा हुआ है तो वो कागज की बातें होती है, इसका ये मतलब नहीं कि वो वास्तविक जीवन में भी लागू हो गया। इन प्रावधानों को अमली जमा पहनाने के लिए लोगों को लगातार कोशिशें करनी पड़ती है। अमली जमा कहने का मतलब है जमीन पर उसे हकीकत में लाना। अब एक एग्जाम्पल के रूप में देख लीजिए, हमारे यहाँ नेताजी आए, हमने कहा कि हमारे यहाँ बाढ़ की समस्या है, एग्जाम्पल के लिए हमने कह दिया हमारे यहाँ बाढ़ की समस्या है, नेताजी को तो वोट लेना था, उन्होंने कह दिया हाँ हाँ बाँध बनवा देंगे, डैम बनवा देंगे, वोट दे दिया हमने, नेताजी जीत के चले गए। बातें बातें ही रह गई, फिर से बाढ़ आ गया और हम ढह गए, लेकिन डैम नहीं बना। तो यही बात है, कुछ बातें कागजों पे हो तो वो कागजों पे ही रह जाती है, लेकिन बार-बार कोशिश करने के बाद उसको पूरा करवाया जाता है। जैसे कि बराबरी, इज्जत, सम्मान की चाह कोई नई बात नहीं है। यह बात जो है हमारे पूरे इतिहास में विभिन्न रूपों से दिखाई जाती है। इसी प्रकार लोकतांत्रिक समाज में भी संघर्ष, लेखन, सौदेबाजी, संगठितता प्रक्रियाएँ जारी होनी चाहिए ताकि यह धीरे-धीरे हमारे यहाँ बराबर का हो सके। आग्रही क्या है? तो देखिए, आग्रही का मतलब होता है जो व्यक्ति या समूह अर्थात ग्रुप पुरजोर तरीके से अपनी बात रखता है उसे आग्रही कहते हैं। कोई ऐसा मसला है, कोई ऐसी बातें हैं जो लगातार वह व्यक्ति कर ही रहा है, मतलब पूरे शक्ति के साथ, पूरे समूह के साथ, ग्रुप के साथ, हजार दो हजार आदमी के साथ बातें सरकार के सामने रखता है, उसे हम आग्रही कहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं बहिष्कार के बारे में। तो इसका मतलब किसी व्यक्ति या समूह को बाहर निकाल देने या प्रतिबंधित कर देने से होता है। बहिष्कार का मतलब होता है किसी ग्रुप, समाज, गाँव, देश से उस व्यक्ति को बाहर निकाल देना या फिर उसको इस देश में रहने से मना कर देना, क्या कहलाता है? बहिष्कार कहलाता है। यह शब्द व्यक्ति और उसके परिवार के सामाजिक बहिष्कार के विषय में बताता है। तो यही हमारा बहिष्कार था।
अगला पॉइंट है नैतिक रूप से निंदनीय ऐसे कृत्य, मतलब ऐसे काम होते हैं जो सभ्यता और प्रतिष्ठा के सारे कायदे कानूनों के खिलाफ होते हैं। देखिए, समाज में यदि हम रह रहे हैं, हमारा एक समाज है, वहां पे अगर किसी महिला के साथ कोई बदतमीजी करे तो ये क्या होगा, निंदा करने योग्य बातें होंगी। इस शब्द का इस्तेमाल आमतौर पर ऐसे घृणित और अपमानजनक कृत्यों के लिए किया जाता है जो समाज द्वारा स्वीकृत नहीं होता, उनके मूल्यों के खिलाफ होता, उनके प्रिंसिपल के खिलाफ होता। देखिए, नैतिक रूप से घृणा करने वाले शब्द का मतलब ये हो गया कि समाज में वह काम जो समाज उसे नहीं बर्दाश्त कर सकता है, समाज के लिए वो अपमानजनक है, इसे हम निंदनीय कहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं नीति के बारे में। एक घोषित कार्य दिशा जो भविष्य का रास्ता बताती है, नियम, नीति का मतलब नियम, जो हमारे भविष्य में रास्ता बताती है, लक्ष्य तय करती है कि हमें करना क्या है, या अपनाए जाने वाले सिद्धांतों एवं दर्शन निर्देशों की व्याख्या करती है कि हमने जो चीजों को एक्सेप्ट किया है क्या वो हमारे समाज के लिए, पंचायत के लिए, राज्य के लिए, देश के लिए सही है या नहीं है, इसलिए नए नए नियम बनाए जाते हैं। इस अध्याय में हमने सरकारी नीतियों का उल्लेख किया है, लेकिन स्कूल, कंपनी आदि अन्य संस्थाओं को भी अपनी नीतियां होती है। देखिए, इसमें तो सरकारी सारी नीतियों के बारे में हमने बात कर लिया, लेकिन प्राइवेट कंपनी के अपने अपने नियम होते हैं, वो नियम खुद से बनाए जाते हैं। तो यही नीति के बारे में था। इस तरह से आपने देखा हाशियाकरण से निपटना यहाँ पे समाप्त हो गया है। ये पूरे चैप्टर को मैंने वीडियो के रूप में यहाँ पे समझा दिया है ताकि आपको एग्जाम में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। तो आशा करता हूँ कि आज के वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। यदि जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।